तो और भाई लोग क्या हाल चाल, I hope कि आप सब एकदम बढ़िया होंगे यार, फर्स्ट क्लास। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ miui 12 के ऊपर टॉप नंबर वन थीम्स। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग सा थीम होने वाला है, तो वीडियो पूरी लास्ट तक देखते रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले गाइस, अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो और फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो गाइस यहाँ पे इस थीम की home screen and icon packs इस थीम में आपको टोटली डिफरेंट सा देखने के लिए मिल जाएगा और यहाँ पे काफ़ी कलरफुल इसकी आइकन्स पैक है। और गाइस यहाँ पे अगर कॉन्टैक्ट ऐसा आइकन्स को अगर आप देखते हो तो यहाँ पे आपको थ्री डी ऐसा शेप में देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों अगर इस थीम में अगर सेटिंग्स ऐप को विजिट करते हो तो यहाँ पे जो आपका सेटिंग्स ऐप रहेगा आपको यहाँ पे आइकन्स से लेके यहाँ पे जो आपका miui 12 का लोगो होता है यहाँ पे वो भी आपको चेंज देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि गाइस यहाँ पे एक बीटा वाला टेक्स्ट को यहाँ पे ऐड कर दिया गया है। तो देखने में काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है। और दोस्तों इस थीम में अगर बूट एनिमेशन की बात करते हैं तो फर्स्ट टाइम कुछ ऐसा स्टार का जो बूट एनिमेशन देखने के लिए मिल जाता है, देखने में काफ़ी ज़्यादा ऑसम लुक प्रोवाइड करता है दोस्तों ये थीम, जो कि आप देख पा रहे होंगे। काफ़ी इंटरेस्टिंग सा यहाँ पे आपको बूट एनिमेशन भी देखने के लिए मिल जाता है। तो आपको ये बूट एनिमेशन I hope कि ज़रूर से पसंद आया होगा। और लॉक की स्क्रीन में ज़्यादा कुछ तो नहीं, बट दो शॉर्टकट कंट्रोलर आपको देखने के लिए मिल जाता है। राइट स्लाइड करके आप फ्लैश लाइट एंड यहाँ पे जो आप फ़ोन को साइलेंट पे भी रख पाओगे, तो काफ़ी अच्छा सा ये भी फीचर है, ज़्यादा शॉर्टकट कंट्रोलर नहीं है। लेकिन गाइस अगर इस थीम में कंट्रोल सेंटर देखते हो तो यहाँ पे आपको कंट्रोल सेंटर भी आपको कुछ न्यू डिज़ाइन में देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे देखने में काफ़ी ज़्यादा ऑसम लुक प्रोवाइड करता है दोस्तों ये थीम। और यहाँ पे काफ़ी इंटरेस्टिंग सा एक कलर भी देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ से आप फ्लैश लाइट वगैरह भी ऑन करते हो तो यहाँ पे आपको एक ही कलर देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे आपको नेविगेशन बटन जो होता है वो भी आपको यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपका नोटिफिकेशन पैनल है, मतलब यहाँ पे, तो वो भी आपको डार्क में देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे आप अगर देखते हो तो नेटवर्क सिग्नल एंड जो बैटरी का परसेंटेज वगैरह है वो भी आपको यहाँ पे चेंज करके यहाँ पे आपका एक एम आई का लोगो भी देखने के लिए मिल जाता है, तो काफ़ी अच्छा लगता है। और इस थीम में अगर dialer app and messages app आप अगर देखते हो तो वो सारा आपको लाइट मूड पे देखने के लिए मिलता है। जैसे कि अगर हम बात करते हैं इस थीम की डायलर ऐप की, तो यहाँ पे आपको डायलर ऐप एकदम लाइट मूड पे है, बट अगर किसी को कॉल करते हैं तो यहाँ पे कॉलिंग स्क्रीन भी डिफ़ॉल्ट की तरह ही देखने के लिए मिलता है, ज़्यादा चेंजेस नहीं है। बट यहाँ पे मैसेजेस ऐप में अगर प्लस वाली आइकन्स पे देखते हो तो वो थोड़ा बहुत चेंजेस है। बट यहाँ पे अगर नेविगेशन बटन जो होता है और सर्च मेन्यू जो होता है एप्लीकेशन का, ये भी आपको यहाँ पे टोटली कलर्स में देखने के लिए मिल जाता है। तो ओवरऑल थीम ये हमें काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा और इस थीम में आपको जो वॉल्यूम कंट्रोलर था वो भी आपको यहाँ पे रीडिजाइन कर दिया गया है, जो कि देख पा रहे होंगे आप स्क्रीन के ऊपर कि यहाँ पे जो कलर्स ब्लू कलर देखने के लिए मिलता है काफ़ी अच्छा लग रहा है। और यहाँ पे अगर हम बात करते हैं इस थीम की नेम की, यानी कि अप्लाई करने की बात, तो यहाँ पे आपको थीम स्टोर पे ही अवेलेबल देखने के लिए मिल जाएगा। थीम का नेम है मंत्रा वीआईपी फ्री। ये आपको थीम स्टोर में ही आसानी से अवेलेबल देखने के लिए मिल जाएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करके जाइएगा और इसी तरीके का वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल कर दीजिएगा, क्योंकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो लेके आऊँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and good bye.